नमस्कार। और आज का मेडिटेशन शुरू करने से पहले एक बार अच्छे से अपने आप को शेक कर लेते हैं। अपने हाथ पैरों को अच्छे से हिला लीजिए। Just shake off any tension in your body और बिल्कुल आराम से ढीले शरीर के साथ बैठ जाइए। जहाँ कहीं भी हैं आप, बेडरूम में, लिविंग स्पेस में, जहाँ कहीं भी आप कंफर्टेबल महसूस करते हो, उस रूम में चले जाइए और आराम से टेक लगा के आलती पालती मार के बैठ जाइए। मैं चाहूँगी कि इस मेडिटेशन के लिए आप लेटे ना, क्योंकि लेटने से रिलैक्सेशन तो ज़्यादा मिलता है क्योंकि आपके हाथ और पैर खुल जाते हैं, लेकिन इस बात के चांसेस बढ़ जाते हैं कि शायद आपको ओवर रिलैक्सेशन ना हो जाए और आप कहीं सो ना जाएँ गलती से। कभी-कभी झपकी सी आने लगती है। तो आज मैं चाहती हूँ कि पूरी चेतना के साथ इस मेडिटेशन को करेंगे मेरे साथ। बस आँखें बंद, रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी और शरीर बिल्कुल ढीला। बहुत बढ़िया। और इसी तरह बस सामान्य गति से अपने सांसों को चलने दीजिए। सांस अंदर, सांस बाहर, अंदर और बाहर, सांस अंदर, सांस बाहर। बस इसी तरह सामान्य गति से जैसे भी आपकी सांस चल रही है उसको वैसे ही चलने दें। धीरे धीरे अपनी पूरी चेतना को अपने शरीर पर केंद्रित कर दीजिए। अपनी चेतना को शरीर से जोड़ दें। पूरी की पूरी चेतना इस वक्त आपके शरीर से जुड़ चुकी है। दोनों हाथों को जोड़ के हृदय के सामने एक बार अपने इस शरीर को नमन करें। इस शरीर के लिए प्रकृति को धन्यवाद दें। ये शरीर एक अनमोल तोहफा है प्रकृति का। इसे अपनाएँ, इसे खुशी-खुशी अपनाएँ। ये जैसा भी है, मोटा है, पतला है, कमजोर है, शक्तिशाली है, इस शरीर में दर्द है, कहीं अड़चन है, बैठने में कहीं तकलीफ है, जो कुछ भी है, इस शरीर को आज पूरे दिल के साथ, एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ स्वीकार करें। प्रकृति का सबसे अनमोल तोहफा ये शरीर, जिसने इतने साल अच्छे बुरे समय में साथ दिया है आपका, हर हालत में साथ दिया है आपका। जब कभी भी बीमार पड़े तो भी इस शरीर ने साथ दिया, जब कभी भी बीमार नहीं पड़े, स्वस्थ थे, अच्छे समय में, बुरे समय में, दुखी समय में, खुशहाली के समय में, हर हाल में शरीर ने आपका साथ दिया। इस शरीर को धन्यवाद, थैंक यू। धीरे धीरे अपनी इस चेतना को, अपने इस ध्यान को अब अपनी सांसों की ओर ले जाएं। अपने पूरे के पूरे ध्यान को, अपने मन को सांसों पर केंद्रित कर दीजिए। देखा जाए तो सांसों का अंदर आना, बाहर जाना, सांसों की ये जो लय है, इस लय की वजह से ही तो हमारा शरीर आज जिंदा है। इन सांसों को धन्यवाद दें, धन्यवाद। After all, there is value for our body because of our breath. Let us say thank you to our breath. सामान्य गति से ही सांसों को चलने दें। और धीरे धीरे अब अपनी पूरी की पूरी चेतना को अपने सर के ऊपर ले जाएं। सर के ऊपर ये जो जगह है, ये जो आपका सर है, सर का ऊपरी हिस्सा, और जिस किसी भी रूम में इस वक्त आप बैठे हैं उस रूम की जो छत है, आपके सिर के ऊपरी भाग और छत, इन दोनों के बीच की ये जो स्पेस है, इस स्पेस में अपने ध्यान को ले जाएं और वहीं पर केंद्रित कर दें पूरी की पूरी चेतना को।
धीरे धीरे इसी चेतना को अपने सर के ऊपरी भाग के माध्यम से मस्तिष्क के अंदर ले आएँ। अपने पूरे ध्यान को मस्तिष्क के अंदर केंद्रित कर दें। मस्तिष्क से होते होते धीरे धीरे अपना पूरा ध्यान दोनों आईब्राउज के बीच में ले आएँ। ये जो चेहरे पे आपकी दो आईब्राउज हैं, इन दोनों के बीचों बीच जहाँ औरतें बिंदी लगाती हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड जहाँ पे आपका स्थित है, वहाँ पर पूरा का पूरा ध्यान ले जाएँ। माथे से होते हुए धीरे धीरे नाक, फिर होठ, आपकी ठुड्डी, ठुड्डी से नीचे जाते हुए आपकी गर्दन, आपका गला, गले से होते हुए धीरे धीरे नीचे आते हुए आपकी छाती और छाती में स्थित आपका हृदय। अब अपना पूरा ध्यान अपने हृदय पर केंद्रित। महसूस करिए कि कैसे ये हृदय दिन रात धड़क रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपको जिंदा रखने के लिए। उस हृदय पर अपनी पूरी चेतना लगा दीजिए, अपना पूरा ध्यान हृदय से जोड़ दीजिए। Make your mind one with your heart. एक बार दोबारा दोनों हथो-, हथेलियों को बड़े प्यार से कोमलता पूर्वक हृदय के सामने जोड़ लेंगे और एक बड़ा सा धन्यवाद इस हृदय को भी, जो दिन रात धड़क रहा है बिना थके हुए आपको जिंदा रखने के लिए। जिस दिन से पैदा हुए उस दिन से लेकर आज तक दिन रात धड़क रहा है, एक पल को भी नहीं थका। अच्छे समय में, बुरे समय में, इतने अच्छे समय में ना होते हुए भी, दुख में, सुख में, हर हाल में धड़कता रहा और आज भी धड़क रहा है। इस हृदय को धन्यवाद, तहे दिल से इसी हृदय को धन्यवाद। धीरे धीरे अपने पूरे ध्यान को अपने हृदय से जोड़ लें और हृदय में आती हुई सारी की सारी वेन्स, हृदय से जाती हुए सारी की सारी आर्टरीज, जितने भी आपके शरीर में ब्लड वेसल्स हैं, चाहे वो वेन्स हों जो हृदय की ओर शरीर का पूरा का पूरा खून लेकर आती हैं, चाहे वो आर्टरीज हों जो हृदय के माध्यम से आपके शरीर का खून शरीर के बाकी हिस्सों तक पहुंचाती हैं, या फिर वो चाहे कैपिलरीज हों, पतली पतली ब्लड वेसल्स जो हर एक मसल और हर एक इंटरनल ऑर्गन के पास जाकर स्वच्छ, पवित्र खून को प्रदान कर रही हैं। उन सारे ब्लड वेसल्स की ओर एक बार अपना ध्यान ले जाइए और अपना पूरा का पूरा ध्यान अपनी आर्टरीज पर केंद्रित करिए। ये वो ब्लड वेसल्स हैं जो आपके हृदय से निकलकर शरीर के अलग-अलग विभिन्न भागों में जाकर स्वच्छ और पवित्र खून को प्रदान करती हैं। ऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसे बोलते हैं, प्योर ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यही आर्टरीज हैं जो आपके हृदय से पंप करती हुई ले जाती हैं और शरीर के अलग-अलग भागों तक पहुंचाती हैं। एक बार इन सभी आर्टरीज पर अपना ध्यान केंद्रित करें। चाहे आप उन्हें देख ना पाएं, मन की आंखों से उन्हें देखिए। ये आप ही के शरीर का तो हिस्सा है, आप ही के शरीर में है। इन्हीं के माध्यम से तो रोज आपके शरीर के एक एक इंटरनल ऑर्गन को, आपके शरीर की एक एक मांसपेशी को स्वच्छ पवित्र खून मिलता है। इनको अपनी मन की आंखों से आज देखिए। और इसी ध्यान को केंद्रित करने के बाद एक गहरी सांस अंदर और महसूस करिए कि कैसे कैसे आप इस गहरी सांस को अंदर ले जा रहे हैं अपने फेफड़ों की ओर, और कैसे कैसे फेफड़ों में जाकर इस सांस की पूरी ऑक्सीजन आपके खून में मिल जा रही है। आपका खून पवित्र हो रहा है। अपनी मन की आंखों से देखिए। और जैसे जैसे इसी सांस को धीरे धीरे छोड़ रहे हैं, अपनी मन की आंखों से देखिए कि कैसे जो अपवित्र खून था उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकल के आपके फेफड़ों के माध्यम से बाहर जा रही है। बहुत बढ़िया। इसी प्रकार एक और गहरी सांस अंदर लेंगे और इसी सांस के साथ महसूस करिए, विश्वास करिए कि कैसे आपके शरीर में ऑक्सीजन और ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है। और वही ऑक्सीजन, वही ऊर्जा आपकी आर्टरीज शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचा रही है। और जैसे जैसे एक धीरी सी सांस को छोड़ रहे हैं शरीर से, मन की आंखों से देखिए, महसूस करिए, विश्वास करिए कि कैसे आपके शरीर की एक एक कोशिका से तनाव, नेगेटिविटी और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रहा है।
एक और गहरी सांस अंदर खींचते हुए महसूस करिए कि कैसे जो आपकी आर्टरीज हैं, जो आपकी ब्लड वेसल्स हैं, उनकी जो दीवारें हैं, उनमें ऑक्सीजन और ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है। और धीरे धीरे सांस को छोड़ते हुए महसूस करिए कि अब आपकी आर्टरीज की जो दीवारें हैं, वो रिलैक्स हो रही हैं। धीरे धीरे तनाव मुक्त हो रही हैं और जैसे जैसे वो तनाव मुक्त हो रही हैं, वो ढीली पड़ती जा रही हैं। जैसे जैसे आपकी आर्टरीज, आपकी ब्लड वेसल्स ढीली पड़ रही हैं, वैसे वैसे उनका आकार बढ़ रहा है और उनके आकार बढ़ने की वजह से आपका जो blood pressure है, अब वो भी कम होने लगा है, कम होता चला है। एक और गहरी सांस अंदर खींचते हुए मानिए कि अब आपका हृदय ज्यादा ऊर्जावान है, अब आपके हृदय में ज्यादा ऑक्सीजन है, आपके शरीर के खून में ज्यादा ऑक्सीजन का प्रवाह हो रहा है। और जैसे जैसे इसी सांस को धीरे धीरे शरीर से छोड़ रहे हैं, विश्वास कीजिए कि कैसे कैसे आपके ब्लड वेसल्स, आपके आर्टरीज की जो दीवारें हैं, वो तनाव मुक्त और ढीली होती जा रही हैं। एक एक आर्टरी की दीवार जैसे गल रही है, ढीली पड़ रही है और ढीले पड़ने की वजह से आपका blood pressure कम होता चला है, कम हो रहा है। एक एक सांस के साथ कैसे कैसे आपका blood pressure कम हो रहा है और साथ ही साथ आपके खून में ऑक्सीजन की मात्रा भी बढ़ रही है, आपके हृदय में ऊर्जा की मात्रा बढ़ रही है। महसूस करें, आंखें बंद, रीढ़ की हड्डी सीधी और शरीर बिल्कुल ढीला। एक और गहरी सांस अंदर भरेंगे, अंदर, और मन की आंखों से देखेंगे कि कैसे धीरे धीरे हृदय और ज्यादा ऊर्जावान हो गया और कैसे कैसे आपके शरीर का रक्त, आपके शरीर के रक्त में ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन घुल मिल गई। और जैसे जैसे सांस को धीरे धीरे छोड़ेंगे, महसूस करिए कि कैसे कैसे आपकी आर्टरीज की दीवारें ढीली पड़ रही हैं, गलती जा रही हैं।
एक एक सांस के साथ आपके शरीर का रक्त ऊर्जावान हो रहा है। आपके शरीर के रक्त में ज़्यादा ऑक्सीजन मिल रही है। और एक एक सांस को छोड़ते हुए आपके आर्टरीज की जो दीवारें हैं वो ढीली पड़ती जा रही हैं। पूरा शरीर तनाव मुक्त हो रहा है। आपके ब्लड वेसल्स की दीवारें तनाव मुक्त हो रही हैं। आपका blood pressure कम हो रहा है। एक एक सांस को छोड़ते हुए आपका blood pressure गिर रहा है। आपका शरीर और भी ज़्यादा रिलैक्स्ड हो रहा है। इस बात को महसूस करिए, क्योंकि ये इस वक्त जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ, इस वक्त ये हो रहा है। इस बदलाव को, इस परिवर्तन को अपने शरीर के भीतर होते हुए देखिए, अपनी मन की आँख से देखिए। आँखों को बंद करके, वास्तविक आँखों को बंद रखिए और मन की आँखों से देखिए कि कैसे आपके शरीर के अंदर ये बदलाव आ रहे हैं, कि कैसे एक एक सांस लेते हुए, एक एक सांस छोड़ते हुए आपका शरीर बदल रहा है। आपका शरीर बेहतर, ज़्यादा मज़बूत, ज़्यादा तनाव मुक्त बन रहा है। ये वास्तविकता है, ये हो रही है। आपका काम बस इतना है कि मन की आँखों से भीतर झांकिए और इस बदलाव को होते हुए देखिए। और इस पल में, इस समय में कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, कोई चेष्टा करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बस रिलैक्स, तनाव मुक्त। एक एक गहरी सांस के अंदर शरीर ज़्यादा ऊर्जावान बन रहा है और एक एक सांस को छोड़ते हुए शरीर ज़्यादा तनाव मुक्त हो रहा है। बस इसी बदलाव को होते हुए महसूस कीजिए। एक और गहरी सांस अंदर, शरीर ऊर्जावान हो रहा है। एक और गहरी सांस धीरे धीरे बाहर, शरीर और आर्टरीज तनाव मुक्त हो रही हैं। You are a fountain of love.
You are a vast ocean of peace. You are a reservoir of infinite possibilities. कुछ भी संभव है आपके साथ। अगर आप चाहें, अगर आप दृढ़ बुद्धि के साथ चाहें, अगर आप दृढ़ मन के साथ चाहें तो आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं। आपके साथ, आपकी चेतना के साथ कुछ भी संभव है, अगर आप चाहें तो। और कैसे चाहेंगे? मन से, विवेक से, चेतना से, अपने आप से। आप आपका शरीर नहीं है, ना ही आप आपका मन है, ना ही आप अपनी सोच हैं। आप इन सबसे परे हैं। आप अपने शरीर, अपने मन और अपनी सोच से भिन्न हैं, अलग हैं। कभी भी अपने आप को या अपनी आइडेंटिटी को अपनी सोच से मत जोड़िए। आप इन सबसे परे, आप इन सबसे बढ़ के हैं। आप चेतना हैं। You are a consciousness. आप सिर्फ एक चेतना हैं और चेतना शरीर या मन या मन की सोच से कहीं ज्यादा बढ़ के होती है। अगर आप अपनी चेतना के माध्यम से चाहें तो आप कुछ भी कर सकते हैं। आपके साथ कुछ भी संभव है। अगर आप अपनी चेतना के माध्यम से चाहें तो आज बस इसी मेडिटेशन और इसी प्राणायाम के माध्यम से अपने शरीर को ज्यादा स्वस्थ बना सकते हैं, ज्यादा बेहतर, ज्यादा शक्तिशाली बना सकते हैं। और आप ऐसा कर रहे हैं। अगर आप अपनी चेतना के माध्यम से चाहें तो आप अपने हृदय को ज्यादा शक्तिशाली और अपने आर्टरीज की दीवारों को ज्यादा तनाव मुक्त कर सकते हैं। अपने blood pressure को इसी पल, इसी क्षण गिरा सकते हैं और आप ऐसा ही कर रहे हैं। इसी बात के साथ दोनों हथेलियों को कोमलतापूर्ण हृदय के सामने दोबारा जोड़ लेंगे और अपने आप को धन्यवाद देंगे। धन्यवाद इस बात का कि आज आपने खुद के लिए, खुद के शरीर के लिए, खुद के blood pressure को कम करने के लिए समय निकाला और मुझसे जुड़े, मेरे साथ इस मेडिटेशन को किया, सफलतापूर्वक किया, मेरे साथ मेरी बातों को सुन के अपनी चेतना को अपने शरीर से जोड़ा और अपनी चेतना के माध्यम से अपने इस शरीर को ज्यादा स्वस्थ, ज्यादा मजबूत, ज्यादा शक्तिशाली बनाया।
आपने आज अपनी चेतना के माध्यम से अपने blood pressure को कम किया है और अब आप ऐसा रोज करेंगे मेरे इस मेडिटेशन के माध्यम से। इसलिए अपने आप को धन्यवाद दें। धन्यवाद। जब भी आपका मन हो, एक मुस्कुराहट के साथ, जब भी चाहें सामान्य गति से सांसों को चलने दें और जब भी आपको ठीक लगे अपनी आँखें खोल सकते हैं। चाहे तो आँखें खोलने से पहले एक बार अपने शरीर को फिर से हिला लीजिए, ताकि आपकी सारी चेतना जो आपने अपनी सांसों से, अपने हृदय से जोड़ी हुई थी, वो पूरी की पूरी चेतना वापस आपके पूरे समस्त शरीर में घुल मिल जाए और शरीर को अच्छे से हिला डुला के जब भी चाहें अपनी आँखें खोल सकते हैं। अपने आप को दोबारा धन्यवाद दीजिए। जाते जाते बस आपसे यही बोलना चाहूँगी कि जब भी हमारे शरीर में blood pressure बढ़ता है तो दो चीज़ें खान पान से जुड़ी होती हैं जिन पर हमको उसी के उसी वक्त से ध्यान देना शुरू कर देना चाहिए। ये मानिए कि जैसे ही डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन या हमें जैसे ही डायग्नोस्टिक लैब से हमको बीपी के बारे में रिपोर्ट मिल जाती है तो खान पान के पॉइंट ऑफ व्यू से दो बातें बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं और उन दो बातों का उसी के उसी क्षण से हमें ध्यान रखना शुरू कर देना चाहिए। तो नंबर वन है शक्कर, शुगर। कोशिश करें आज से ही कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी दिनचर्या में शक्कर को अवॉइड करें, शुगर कम से कम लें। अगर चाय पीने की आदत है तो शुगर छोड़ दें या फिर चाय को ही छोड़ दें। चाय कॉफ़ी पीने की आदत है, बहुत सारे लोगों को तो यूपी में चाय और कॉफ़ी चीनी के साथ ही भाती है, तो इन चीज़ों का सेवन जल्दी से जल्दी छोड़ दें और अगर सेवन करना ही है तो कम से कम करें और वो भी बिना चीनी के। तो white sugar, table sugar, brown sugar, शक्कर अनेक प्रकार की बाजार में आती है और आपको किसी भी प्रकार की शक्कर अब सूट नहीं करेगी, तो आप शक्कर से परहेज करें 100% और जितना ज़्यादा शक्कर को छोड़ पाएंगे उतना जल्दी आपका बीपी कम होगा। ये रामबाण है जो मैं आपको बता रही हूँ। तमाम तरीके के वीडियोस यूट्यूब पे आते हैं, लेकिन ये बात सौ फीसदी सच है, तो प्लीज़ इस बात को ज़रूर मानिए। हो सकता है मेरी उम्र आपसे कम होगी, लेकिन जहाँ तक मेडिकल साइंस और आयुर्वेद और आयुर्वेदिक हेल्थ काउंसलिंग का तजुर्बा है मेरा, वो काफ़ी ज़्यादा रहा है। और बीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से यही बोलूँगी कि शुगर, शक्कर आपके लिए जहर तुल्य है, जहर समान है। तो जब कोई खाद्य पदार्थ जहर बन जाता है तो हम उसी के उसी क्षण उसको सौ फ़ीसदी छोड़ देते हैं, हंड्रेड परसेंट उसको त्याग देते हैं। तो शुगर को आप एज अ पॉइजन ट्रीट करिए। शक्कर जहर है आपके शरीर के लिए, उसको आज से ही तिलांजलि दे दीजिए, आज से ही उसको हंड्रेड परसेंट छोड़ दीजिए। हंड्रेड परसेंट नहीं छोड़ सकते हैं तो नाइन्टी परसेंट तो गिव अप कर ही दीजिए। और जो दूसरी चीज आपके लिए रामबाण है वो है अदरक, जिंजर। जिंजर आपके लिए दवा समान है। ये एक होम मेड रेमेडी है, होम मेड भी नहीं, होम रेमेडी है। बाजार से बस अदरक को मंगवाइए और ज्यादा से ज्यादा विभिन्न प्रकार के रूपों में अदरक का सेवन करिए, चाहे वो खाने में कुटी हुई अदरक हो, कटी हुई अदरक हो, या चाय, लेमन टी अदरक के साथ पीजिए। सौंठ का पाउडर भी हो सकता है अगर अदरक अवेलेबल नहीं है बाजार में। तो शुगर जो कि जहर है उसे आपको गिव अप करना है, अदरक जो कि दवा है उसको अब आपको ज्यादा से ज्यादा ग्रहण करना है। इन दो बातों का स्मरण कर लीजिए और इन दोनों ही बातों को आज से फॉलो करना शुरू कर दीजिए सौ फीसदी, और आप धीरे धीरे पाएँगे कि आपका बीपी प्राणायाम और मेडिटेशन के साथ साथ कम होने लगेगा। प्राणायाम भी करिए रोज मेरे साथ, मेडिटेशन भी रोज करिए मेरे साथ, और खान पान में ये दो सबसे बड़े बदलाव आज से ले आइए। तो ये सारे फैक्टर्स कंबाइन होकर आपका ब्लड प्रेशर धीरे धीरे ड्रॉप करवाना शुरू कर देंगे। एक हफ्ते के अंदर, within a week you will feel certain positive changes in your body, और आपको लगने लगेगा कि आप बेटर फील कर रहे हैं, ज्यादा तंदुरुस्त हैं, ज्यादा एनर्जेटिक हैं और आपको मूड स्विंग्स भी कम होंगे। तो शुगर को आज से ही गिव अप करिए, अदरक को आज से ही यस बोलिए, ज्यादा से ज्यादा अदरक को कंज्यूम करिए, क्योंकि अदरक के अंदर ऐसे केमिकल कंपाउंड्स पाए जाते हैं, ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं अदरक में जो कि आपके शरीर के अंदर की जो ब्लड वेसल्स हैं, स्पेशली जो आर्टरीज और कैपिलरीज हैं जिनके बारे में मैं मेडिटेशन के दौरान भी बात कर रही थी, ये वो ब्लड वेसल्स हैं जो ब्लड को पंप करते करते आपके हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में लेके जाती हैं थ्रू दिस पंपिंग एक्शन। ये पंपिंग एक्शन होता है आर्टरीज के वॉल्स में। आर्टरीज की वॉल्स में मसल्स पाई जाती हैं। ये मसल्स जब ब्लड को पंप करती हैं तो ये जो रक्त है हृदय से होता हुआ शरीर के तमाम विभिन्न भागों में, अंगों में जाता है और रक्त को प्रदान करता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके आर्टरीज की वॉल्स में जो मसल्स हैं वो मसल्स रिलैक्स हो सकें, ज्यादा से ज्यादा तनाव मुक्त हो सकें, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अदरक का सेवन करिए, क्योंकि अदरक में पाए जाने वाले जो केमिकल कंपाउंड्स हैं, वो कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज ऐसी होती हैं जो कि अदरक के वॉल्स की मांसपेशियों को रिलैक्स करती हैं। और जब ये मांसपेशियाँ ज़्यादा रिलैक्स होती हैं तो ज़ाहिर सी बात है नेचुरली क्या होता है, आपके आर्टरीज की जो वॉल्स हैं वो वॉल्स ऑटोमेटिकली रिलैक्स होने लगती हैं, क्योंकि उन वॉल्स की मांसपेशियाँ या मसल्स रिलैक्स होने लगी हैं। और जब ये वॉल्स रिलैक्स होने लगती हैं तो इनका आकार, जो आपकी आर्टरीज का आकार है, जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। और उस क्रॉस सेक्शनल एरिया के बढ़ जाने से ऑटोमेटिकली स्वाभाविक तौर से आपका जो blood pressure है वो ड्रॉप होता है। ड्रॉप होते ही आप ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करोगे, आपका दिमाग ज़्यादा तरोताज़ा, ज़्यादा फ्रेश और क्लियर, अलर्ट फील करेगा। And overall, overall your health will be better and throughout the day you will feel more happy and energetic. So having said that, आज के इस वीडियो को यही समाप्त करते हैं। कल दोबारा मुलाकात होगी, एक बार फिर से प्राणायाम, मेडिटेशन साथ-साथ करेंगे और आपको कोई ना कोई हेल्थ टिप्स मैं बीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से देती रहूँगी ताकि आपका blood pressure जल्दी से जल्दी आ, कम हो जाए, एक नॉर्मल रेंज के अंदर आ जाए, जल्दी से जल्दी हम आपके बीपी को कंट्रोल कर सकें और उसको नॉर्मल रेंज में ले आएं। तो इसके लिए आज से हम ध्यान रखेंगे कि आपकी और हमारी मुलाकात रोज होती रहे। And together we will win it, together we will win this battle against high blood pressure, and together we will come out of this phase successfully. That is a guarantee. इस गारंटी को बस दिमाग में कंठस्थ कर लीजिए, इस गारंटी को दिल में बैठा लीजिए, पत्थर की लकीर बना लीजिए अपनी जिंदगी में और बस मेरे साथ वो सारा काम करते रहिए जो मैं आपको करने के लिए बोल रही हूँ। तो चलिए नमस्कार और कल मुलाकात होगी।